में हम हैं जबलपुर के पश्चिम क्षेत्र में और जो congress प्रत्याशी है tarunbhanot जी, उनकी धर्मपत्नी हमारे साथ में है, साथ ही साथ में महापौर जी की भी धर्मपत्नी यामिनी जी भी हमारे साथ में है। तो सबसे पहले Reva TV में आप दोनों का स्वागत है।
धन्यवाद बहुत बहुत।
जब बात हम करते हैं कि जब भी कोई काम होता है हमारे भारतीय सभ्यता में और हमारी परंपरा में, तो पत्नी को अर्धांगिनी कहा जाता है और इसका जीता जागता उदाहरण मध्य प्रदेश के विधानसभा चुनाव में अब देखने को मिल रहा है कि जहां पर प्रत्याशी तो जो है जनसंपर्क कर ही रहे हैं, धर्मपत्नियां भी हैं और जो बहनें हैं वो भी लगी हुई, क्या कहेंगी?
जी आ, पहले तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आप आई और हमसे बाइट ले रही हैं उसके लिए। और आ, बहुत अच्छा लगता है, ताकत मिलती है हमें। बहनें और परिवार के सभी लोग हमारे साथ हमेशा हर चुनाव में रहते हैं और बहनों के साथ साथ ये पूरी जो हमारी पश्चिम की जनता है वो भी हमारे साथ है। तो वो साथ सब लोग मिलकर बहुत अच्छी मजबूती से हम लोग आगे चलते हैं और एक आत्मविश्वास हम लोग का बढ़ता है। और निश्चित रूप से हमें पता है हमने जो पिछले दस साल में कार्य करे हैं तरुण जी ने, वो जनता सबको बता रही है, बता रहे हैं जनता सब लोग कि तरुण जी ने कितने अच्छे काम करे हैं। और निश्चित रूप से मैं उम्मीद करती हूँ कि हम लोग बहुत अच्छे से चुनाव निकालेंगे और एक बार फिर पुनः मध्य प्रदेश में congress की सरकार आएगी।
तो मध्य प्रदेश में congress की सरकार आएगी। इस बार जो bjp ने फेरबदल किया है, चार बार के सांसद को अगर कहे कि उतारा है तरुण भैया के अपोजिशन में, और वो अपनी जो क्या कहते हैं बता रहे कि हमने विकास में ये किया वो किया और हम आने वाले समय में अभी संकल्प पत्र भी जारी हुआ, हम ये करेंगे। तो आपको नहीं लगता कि विधानसभा जब चुनाव होता है ये स्थानीय निकाय, क्योंकि भैया भी जब चुनाव लड़े थे तो जनता का ये कहना था भैया हमारे जो स्थल में जो काम कर रहा है हमको तो वैसा नेता चाहिए। क्यों? क्योंकि केंद्र वाला मंत्री जो है हमारी समस्या को समाधान करने नहीं आएगा। तो विधानसभा चुनाव है, तो विधानसभा चुनाव में भी जनता जो ये देखती है कि पहले पिछले जो कार्यकाल है उसको देखती है और संकट के समय कौन खड़ा था हमारे साथ उसको देखती है, और इसके बाद वो ये भी देखती है कि संकल्प पत्र में क्या क्या एड ऑन किया गया है। तो क्या लगता है आपको कि जब जनता वोट देने जाएगी तो वो चार बार के सांसद को चुनने के लिए आगे आएगी या वो बंदा जो दस साल से यहाँ पर कार्य कर रहा है, चाहे वो बच्चे की बात करें, युवाओं की बात करें, महिलाओं की बात करें और कोरोना की बात करें?
मुझे तो लगता है कि आजकल की जनता बहुत होशियार है, सब लोग को अच्छे से मालूम है कौन क्या काम करता है। और तरुण जी पिछले दस सालों से पश्चिम क्षेत्र में काफ़ी विकास के कार्य कर रहे हैं और सांसद जी तो सांसद जी हैं, तो उनका वैसे भी ये विषय नहीं रहता है हमारी विधानसभा का। तो इस बार क्योंकि तरुण जी यहाँ पर हैं, पता नहीं भाजपा सरकार को क्या लगा कि उन्होंने सा, सांसद जी को यहाँ उतारा है। तो आप सोच सकते हैं इसमें कि वो कितने घबराई हुई है भाजपा सरकार, जिसके कारण उन्होंने सांसद जी को यहाँ पे तरुण जी के अगेंस्ट खड़ा करा है। और निश्चित रूप से हमें पता है माँ रेवा की हमारे ऊपर कृपा है, पूरे नर्मदा माता की कृपा है हमारे ऊपर, पश्चिम के सब मत, मतदाताओं की हमारे ऊपर कृपा है। हम बहुत अच्छे से चुनाव निकालेंगे और सच्चाई की जीत होगी, सेवा की जीत होगी और ढोंगियों की कोई जीत नहीं होने वाली है।
तो ढोंगियों की कोई जीत नहीं होने वाली है। साथ में महापौर जी की धर्मपत्नी है, पार्षद का एक एक्सपीरियंस भी है, राजनीति में अगर कहें तो काफी सक्रिय रहती हैं और सामाजिक गतिविधियों में भी। तो कुल मिला के कहें तो जबलपुर शहर की तासीर को बहुत अच्छे से समझती हैं। क्या लगता है आपको इस बार?
मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगी Reva T V को, जिन्होंने हमारा इंटरव्यू लिया।
जी।
हम लोग सारी जगह जा रहे हैं, सारे मतदाताओं से मिल रहे हैं, तो हमें तो बहुत ही अच्छा माहौल दिख रहा है, सबका आशीर्वाद मिल रहा है।
हम्म।
और भाजपा के कुशासन से वैसे भी लोग परेशान हैं।
हम्म।
चारों विधानसभा में जा रही हूँ, महापौर हूँ, इसलिए जिम्मेदारी बनती है, महापौर की पत्नी के नाते जिम्मेदारी बनती है, तो सारी जगह जा रहे हैं, मैं भी सारी जगह मिल रही हूँ सभी लोगों से।
हम्म।
तो हमारी चारों विधानसभा में चारों सीट आने वाली है, ये हम लोगों को अभी आज समझ में आ रहा है। और मतदाताओं का आशीर्वाद मिल रहा है और उनका पूरा भरपूर आशीर्वाद हम सभी लोगों को मिलेगा।
इस बार जी
तरुण भाई जी भी पश्चिम विधानसभा से निकाल रहे हैं, लखन भाई जी भी निकाल रहे हैं, विनय भाई जी भी निकाल रहे हैं और वहाँ से चिंटू चौक से भाई जी भी निकाल रहे हैं।
जी तो विश्वास बहुत अच्छा है। इस बार चुनाव अगर आयोग की बात करें तो वो भी काफी एक्टिव है, लेकिन साथ ही साथ कहें कि बहुत गंभीर है। पहली बार ये हुआ है कि मध्य प्रदेश में जितने भी महापौर थे उनके कार्यालयों को बंद कर दिया गया है, नेता प्रतिपक्ष के कार्यालय को बंद कर दिया गया है, नगर निगम अध्यक्ष के कार्यालय को भी बंद कर दिया गया है। तो ऐसा किस कारण हुआ? टेंशन के कारण या डर है या समथिंग कुछ तो भी है?
अब आप समझ सकते हैं कि भाजपा की सरकार है एम पी में और हम लोगों congress के ऊपर ये अत्याचार हो रहा है, तो आप सोच सकते हैं एक महापौर पद पे व्यक्ति बैठा हुआ उसको इतना परेशान किया जा रहा है, तो आप लोग खुद अनुमान लगा लीजिए कि कितना घबराए हुए हैं।
जी। कि पहली बार जनता का जो प्रथम नागरिक है उसके कार्यालय में ताला लगाना, ये सोच
जी जी
अब आप देख सकते हैं भाजपा सरकार कितनी बौखलाई हुई है।
से।
ये अपना स्टेट में जो शिवराज जी की सरकार है और मोदी जी की सरकार है, ये दोनों मिलके क्या क्या षड्यंत्र रच रहे हैं वो सब दिख रहा है। और मुझे पूरा यकीन है कि पश्चिम की जनता, जबलपुर की जनता, मध्य प्रदेश की जनता हमारे साथ है, सेवा करने वालों के साथ है, सच्चाई के साथ है।
सत्रह नवंबर को क्या कहेंगे जो लोग पहली बार वोट देने जा रहे हैं, वो जब वोट दे, और दूसरी बात ये कि वो जो बहुत पढ़ा लिखा तबका रहता है, अक्सर इलेक्शन के डे को पिकनिक डे मानता है, छुट्टी का डे मानता है, जाता नहीं है, उन्हें क्या अपील करेंगे?
जी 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 मैं यही अपील करूंगी कि बच्चों, जो आप पहली बार वोटर्स हो, प्लीज़ आप सामने आएँ, है ना, और आप देखें, आप अपने क्षेत्र के प्रतिनिधि को देखें, है ना, जिसने कार्य करे हैं उसको देखें। आपको आगे पाँच साल में उनसे काम पड़ेंगे, अपने को अपना विधानसभा में कार्य करा के उसको और अच्छा करना है। तो आप तरुण जी, यहाँ पे हमारी पांचवी पीढ़ी है यहाँ पे, तो हम इस क्षेत्र में पांचवी पीढ़ी से हम इसी क्षेत्र में हैं और इसी जनता के साथ लगे हुए हैं। तो हमारा कनेक्शन हमें निश्चित रूप से मालूम है कि ज़्यादा है, हम लोगों से ज़्यादा कनेक्ट करते हैं और हम उनको अपने परिवार के जैसे ही समझते हैं और वो हमें उतना प्यार देते हैं, हम उन्हें उतना ही प्यार देते हैं वापस। सो मैं निश्चित रूप से सभी मतदाताओं से जो अपने फर्स्ट टाइम के हैं उनसे और पूरे पश्चिम क्षेत्र के मतदाताओं से ये विनती करती हूँ कि आप सही जगह वोट दें, तरुण जी को वोट दें, पंजे को वोट दें और हमें विजय बनाएं और हमें ऐसी सेवा करने का मौका देते रहें। और जय भारत।
और आप क्या कहेंगी सत्रह नवंबर को जो लोग पहली बार वोट दे रहे हैं और प्लस जो लोग घर में रहते हैं उनको जागरूक करने के लिए क्या संदेश देंगी?
सभी लोगों को जागरूकता के लिए बोलूँगी कि आपको निकलना चाहिए। युवा पीढ़ी ही आज की, जो आज वोट करेंगे आप वो उनको अधिकार देंगे जो सोचती समझती है और युवा पढ़ी लिखी पीढ़ी है जो आगे का भविष्य है हमारे शहर का, देश का और मध्य प्रदेश का।
जी।
तो इसलिए उनको जरूर निकलना चाहिए, वोट करना चाहिए और सही व्यक्ति को चुनना चाहिए। आपके सामने भाजपा का कुशासन आप अठारह सालों से देख चुके हैं, तो इससे यदि आज आप नहीं समझेंगे तो फिर से अपन को यही भुगतान भुगतना पड़ेगा। इसलिए मैं आपसे अपील करना चाहूँगी कि आप ज़रूर सोच समझ के वोट करिए और एक बार जब वोट करने जाएं तो ज़रूर जिस व्यक्ति को वोट कर रहे हैं उसका चेहरा ज़रूर देखिए, उसके कार्यों को ज़रूर देखिए और फिर वोट करिए। धन्यवाद।
तो कुल मिला के ये कहा है कि सबसे पहले तो जो युवा है, क्योंकि इस बार अठारह लाख से अधिक मतदाता हैं और युवाओं की अगर बात करें तो युवाओं का जो वोट है वो सरकार बना भी सकता है और गिरा भी सकता है, क्योंकि बहुत सारे युवा जो हैं इस बार जुड़े हुए हैं। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि अब आप तक ये बात सम, समझ में आपको आनी चाहिए कि सत्रह नवंबर को आप अपने सारे काम छोड़ दीजिए, लेकिन वोट देने ज़रूर जाइए। और जैसा कि दोनों भाभियों ने कहा कि आपको वोट देना है और युवा जो पहली बार वोट दे रहे हैं उनको क्या ध्यान में रखना है, क्या ध्यान में रखना है कि सबसे पहले तो कैंडिडेट है वो, दूसरा उसके कार्यकाल में क्या काम हुए, और तीसरा ये कि उसके संकल्प पत्र में क्या लिखा है और आपके हित की कितनी वो सोचता है, क्योंकि संकट के समय में स्थानीय नेता काम आएगा, केंद्र का नेता काम नहीं आएगा। ये दोनों भाभियों का कहना है। और वोट जरूर देना है और अकेले मत जाइएगा, सपरिवार, दोस्तों के साथ और साथ ही साथ आस पड़ोस के लोगों को भी साथ में लेके जाइएगा, तभी जाकर एक मजबूत सरकार बनेगी और एक अच्छी सरकार बनाने में आप अपनी महत्वपूर्ण भूमिका अदा करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आप दोनों का।
Thank you.
और इस समय आप देख रहे हैं कि महिला शक्ति जो है वो जनसंपर्क करने निकली हुई है, तो आपको क्या लगता है जनता का किस प्रकार का सपोर्ट मिल रहा है रूपा जी?
हम लोग जहाँ जहाँ भी जा रहे हैं, लोग बाहर आ रहे हैं और हमें बोल रहे हैं कि अब हमें इस बार बदलाव चाहिए।
जी। हम्म।
और जिन्होंने सकारात्मक काम किए हैं, जो यहाँ पर रहकर जिन्होंने कोविड में दुख सुख में सबका साथ दिया है, जनता का साथ उन्हीं के हाथ के साथ है।
हम्म। हम्म। अच्छा, और क्या लगता है आपको पहली बार सांसद raakeshsingh जो हैं प्रतिद्वंदी के तौर पर आए हैं तरुण भाई के, तो दस साल का कार्यकाल जनता याद रखेगी कि वो बीस साल का?
दस साल का, बीस साल तो किसको याद है कि बीस साल का कार्यकाल था। वो तो अब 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 लोगों ने बोला है कि बीस साल का कार्यकाल, उसके पहले
बीस साल में कितने नहीं बीस साल में कितने बार पश्चिम क्षेत्र का दौरा किया होगा? कुछ
वो तो वो तो वो तो जनता बताएगी आपको।
एक भी बार नहीं, एक भी बार नहीं ना।
एक भी बार नहीं। कोरोना में आपको लगता है युवा बहुत सारे हमारे पास में हैं, कोरोना में कितने बार सांसद raakeshsingh आए होंगे पश्चिम क्षेत्र में?
um, हमने तो एक भी बार नहीं देखा उनको पश्चिम क्षेत्र में ना, इससे पहले उनका नाम भी हमने इतना नहीं सुना है वैसे तो, मतलब हमने तो
जी जानते हो ना कि सांसद वो हैं यहाँ के?
वो भी अभी रिसेंटली पता चला हमें कि वो सांसद है।
अच्छा,
तो अब जब जिनका हम नाम ही नहीं जानते, जिनको हमने कभी देखा ही नहीं है, तो उनको कैसे जाके हम वोट दे देंगे?
बड़ी बात है। आपने सुना उनका नाम?
बिल्कुल नहीं, हम लोग तो आ, उनकी तरफ हम जानते ही नहीं ना, उनसे कभी रिलेट किया है कभी ना उनको देखा है, तो हमें नहीं लगता हम उन्हें वोट विश्वास से कभी दे पाएंगे।
एक युवा है, युवा जब पहली बार वोट देता है बड़ा एक्साइटमेंट रहता है, तो जब वो वोट देता है तो किस प्रकार का एक्साइटमेंट रहता है और क्या सोचता है?
जी। अब इतनी बड़ी जिम्मेदारी हमारे सर, सर पे आई है, हम लोग को भी वो एक्साइटमेंट तो है ही, तो हम ये सोचते हैं कि कोई ऐसा हो जो हमारे लिए, हमारे हमें हाँ हमारे बारे में सोचे, हमें काम दिलाए, हमारे लिए योजनाएं बनाए।
हम्म बारे में सोचे। हम्म
अब वो सब ध्यान रखते हुए हमें दिख ही रहा है क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है।
जनसंपर्क करने जा रही हूँ, कैसा लग रहा है?
जनसंपर्क करके जो हमें रिस्पांस मिल रहा है तरुण भैया के लिए, वो तो बहुत ही अच्छा मिल रहा है। समझ आ रहा है कि लोग प्यार अपना भैया के लिए बहुत दिखा रहे हैं।
एक आखिरी सवाल पूछने वाली हूँ, सत्रह नवंबर है, सत्रह नवंबर को जो लोग घर पे बैठते हैं और जो पहली बार वोट दे रहे हैं उनको क्या कहेंगी आप?
हाँ जी। हाँ। हाँ, हाँ। मैं तो उनसे यही कहूंगी, क्योंकि अभी हम जहां जहां भी जा रहे हैं जनसंपर्क के लिए, तो हमें सब लोग बता रहे हैं कि तरुण भैया ने ये काम कराया है, रोड्स बनवाई, नाली बनवाई, कैमरे लगवाए।
जी
तो पब्लिक को मालूम है कि कौन उनको पाँच साल तक हमेशा मिलता है। इनकी चार पीढ़ियां लगातार से काम कर रही हैं, तो हमको इतना अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है कि वो तो कह रहे हैं आपको जनसंपर्क करने की जरूरत ही नहीं है।
जी।
और जो घर में बैठे हैं, मुझे लगता है उन्हें अपनी वोट की ताकत पता होनी चाहिए। अगर उन्हें कार्य करवाना है सब जगह तो उनको बाहर आना चाहिए और बहुमत से तरुण भैया को।
हम्म
और मुझे पूरा विश्वास है, पूरा विश्वास है और भरोसा है कि जनता जानती है कि कौन काम करता है, कौन सक्रिय है, कौन उनके सुख दुख में खड़ा रहता है। तो मुझे तो पूरा विश्वास है कि तरुण भैया भारी भरकम वोटों से जीतेंगे।
तो महिला शक्ति का कुल मिला के कहना है कि तरुण भैया जो है वो एक तो पहली बात अवेलेबल रहते हैं, दूसरा दस सालों से विषय रहा है उनका पश्चिम क्षेत्र और पांचवी पीढ़ी है उनकी, और दूसरी बात ये भी है कि जनता ये कह रही है कि जब हम वोट देने जाएंगे एक तो परिवर्तन चाहिए हमको, मतलब मध्य प्रदेश में, और दूसरा ये भी कह रही है कि हम पिछले जो पांच सालों के कार्यकाल को देखेंगे, कोरोना को जरूर याद करेंगे कि कौन हमारे साथ में खड़ा था। और साथ ही जो युवा पीढ़ी है उनका ये कहना है कि भैया हम तो जानते ही नहीं थे कि सांसद raakeshsingh है और वो चुनाव भी लड़ रहे हैं, वो भी प्रत्याशी के तौर पे, विधायक के तौर पे। तो जब जनता आपको जानती नहीं तो हम वोट आपको क्यों दें, ये युवाओं का कहना है। अब सत्रह नवंबर की तिथि जब वोट करने जनता जाएगी तो तीन तारीख को पता चलेगा कि रिजल्ट जनता ने किसे चुना। लेकिन कुल मिला के ये कहे कि जनता जो है वो पिछले पांच साल के रिकॉर्ड और संकल्प पत्र को जरूर देखेगी।